सिनेमा हिस्ट्री की मास्टरपीस ड्यून मूवी का अगला पार्ट हमारे सामने आ चुका है, जिसके बारे में मेरे पास शब्द नहीं है कि क्या बोलूँ इसे, कैसे डिस्क्राइब करूँ इस मूवी को। इतनी ज़्यादा पसंद आई है मुझे। इवन इसके चर्चे पूरी दुनिया में काफ़ी जोरों शोरों से हो रहे हैं, एक्सेप्ट अपने इंडिया को छोड़ के। अब वो क्यों, चलो इसके ऊपर भी बात करते हैं, लेकिन सबसे पहले हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सबका हमारी एक और नए वीडियो में, जहां आज हम बात करने वाले हैं dune part 2 के बारे में। तो भाई सीन कुछ ऐसा है जहां अगर आपने ड्यून का पार्ट वन नहीं देखा है और पार्ट टू बस यूं ही देखने का सोच रहे हो, तो भाई पहले ही एक वार्निंग दे दूं, चीजें आपके सर के ऊपर से जाने वाली है। बिकॉज ड्यून की स्टोरी को समझने के लिए आपको इसका वर्ल्ड पहले समझना होगा, जिसमें ड्यून यूनिवर्स की पावर से लेके इस मूवी का main topic spice, witches and ऐसी बहुत सी चीजें हैं जो कि आपको बहुत ज्यादा कंफ्यूज कर सकती हैं। तो पहले पार्ट वन देखो, जो कि अपने आप में ही एक कमाल की मूवी है, उसके बाद पार्ट टू देखना। अब dune part 2 की कहानी की तरफ चले तो जहां फर्स्ट मूवी एंड हुई थी वहीं से इसका पार्ट टू चालू होता है, जहां पॉल एंड उसकी मां यानी लेडी जेसिका को फ्रेमेन ट्राइब्स वाले एक्सेप्ट कर चुके हैं एंड उनको यकीन हो चुका है कि पॉल ही है उनका चोजन वन और यही है जो अराकिस पे वापस शांति कायम करेगा। और इसी बीच मूवी में हुई है एक और मास्टर क्लास विलन की एंट्री, जो कि मूवी के लेवल को एक स्टेप और ऊपर ले जाता है। आई I mean mean, इसे देख के आप कह सकते हो कि अगर किसी सीरियस मूवी में विलन को बिल्डअप करना हो कम टाइम होते हुए भी, तो भाई dune part 2 के इस विलन को सामने ले आना भाई ब्रिलियंट वर्क लगा। ऊपर से इस विलन को जैसे परफेक्टली पोर्ट्रे किया है ऑस्टिन बटलर ने, भाई मैं तो फैन हो चुका हूं बंदे का। अब जहां मूवी की स्टोरी और इसके विलन के बारे में बात हो चुकी है, तो अब बात करते हैं इस मूवी की सबसे मेन चीज के बारे में, जो कि है इसकी प्रेजेंटेशन। और भाई यहाँ जो डेनिस विलनव का काम हमें देखने को मिलता है, मतलब स्टोरी टेलिंग के तरीके से लेके ड्यून की जैसी सिनेमेटोग्राफी है, एक्सीलेंट था हर सीन हर फ्रेम। और भाई वीएफएक्स एंड सीजीआई के तो क्या ही कहने, सब कुछ एकदम टॉप नॉच देखने को मिलता है। एंड dune part 2 उन लोगों के लिए किसी ट्रेजर से कम नहीं है जो कि सिनेमा को फील करते हैं, उसकी हर छोटी से छोटी डिटेल पे ध्यान देते हैं एंड उस सिनेमा के अंदर खुद को जीते हैं। ऑल्दो ये मूवी उन लोगों को भी बहुत पसंद आने वाली है जो कि पॉलिटिकल ड्रामा देखना पसंद करते हैं। अब मूवी के बारे में एक चीज सिंपली हमें तो पता है, अब यहां मैं ट्रू सिनेमा लवर्स की बात कर रहा हूं कि ये मूवी अपना टाइम लेके खुद को ऑडियंस के सामने रखती है with lots of surprises and unexpected twist के साथ, जहां पिछली मूवी के बहुत सारे डाउट्स भी क्लियर होते हुए आपको नजर आने वाले हैं इस मूवी में, जो कि अपने आप में ही एक वजह बन जाती है इस मूवी को देखने की। देखो भाई, मैं ड्यून मूवी की इतनी तारीफ इसलिए कर रहा हूं क्योंकि इस टाइप की मूवीज बहुत कम हमें देखने को मिलती हैं जो कि मूवीज का एक्चुअल मतलब हमें समझाती है। और dune part 1 और 2 में आपको ऐसी कोई कमी देखने को नहीं मिलने वाली जो कि आपके लिए ये मूवी बोरिंग बनाए। अगर आपको इस टाइप का सिनेमा देखना पसंद हो तो बस एक छोटी सी कमी लगी मूवी में मुझे, जो कि था इसका 2 घंटे 40 मिनट का रन टाइम, जहां आपको कुछ माइनर सी जगहों पे मूवी लंबी लग सकती है, but in other side movie का ये टाइम भी इसके लिए बहुत कम था। हालांकि ड्यून 3 का हिंट तो हमें देखने को नहीं मिलता, लेकिन मैं चाहता हूं इस यूनिवर्स को और करीब से एक्सप्लोर करना। इतनी कमाल की मूवी थी। बट ऐसा अपने इंडियंस का मानना नहीं है, जहां मेरे यहाँ जब मैं शो देखने गया तो भाई लिटरली थिएटर में कोई नहीं था, मतलब भाई मूवी की हाई भी नहीं है। और ऐसा हो भी क्यों ना, जब dune part 1 आई थी तब भी सेम हाल था ऑडियंस का। खैर वो सबकी अपनी अपनी चॉइस है, पर अगर आप ड्यून के फैन हो तो भाई गलती से भी मिस मत करना इस मूवी को, क्योंकि मैं नहीं चाहता एक मार्वलस थिएटर एक्सपीरियंस आपसे छूट जाए। अब इन दी एंड मूवी मुझे बहुत पसंद आई, इवन मुझे ऐसा लग रहा है कि एक बार इसे और जाके देखूं, जहां मूवी आपको बहुत शानदार story, presentation, VFX, background music हर सेक्शन में आपका दिल जीतने वाली है। और हाँ अगेन अगर आपको ड्यून देखने का मन है तो पहले फ़र्स्ट पार्ट देखना देन सेकंड वरना पैसे बर्बाद हो जाएँगे। अब अगर आप वीडियो के एंड तक आ गए हो और मूवी को देखने के लिए कोई हेल्प मिल गई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कर दे एंड चैनल पे नए हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दे। बाकी मैं मिलूँगा आपसे अगली REVIEW वीडियो में। बाय।